Kaise हो aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मजे में होंगे। और आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो में। और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है उनके लिए जो कुछ टाइम पहले crypto को बोल रहे थे कि crypto डेड हो चुकी है, bitcoin डेड हो चुका है। आज हम सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, पिछले कुछ महीनों के अंदर क्या हुआ है और अब क्या चल रहा है। आप देख रहे होंगे इन दिनों stock market, Indian stock market के क्या हाल चल रहे हैं। बिल्कुल भी अच्छे हाल नहीं चल रहे। इंडियन stock market, adani के जो स्टॉक्स हैं, adani जितने भी स्टॉक्स हैं, है ना, पूरी stock market हिली हुई है और पूरी stock market काफ़ी अच्छी खासी क्रैश हुई है पिछले कुछ दिनों में। और रीज़न आपको पता है, एक रिपोर्ट हिंडनबर्ग की और adani, कहीं ना कहीं पूरी मार्केट हिली पड़ी है stock market. लेकिन आज तक हमने कभी भी stock market को ये नहीं बोला कि stock market स्कैम है, stock market ये है, stock market वो है, आप stock market में इन्वेस्ट मत कीजिए। हमने तो कभी stock market को कुछ बोला भी नहीं है। लेकिन पिछले कुछ टाइम के अंदर जब जब Bitcoin Crash हुआ, जब जब crypto market crash हुई, जब आप देखो bitcoin अभी रिसेंटली, ज़्यादा पीछे नहीं चलते, रिसेंटली जो एफटीएक्स की वजह से मार्केट में क्रैश देखने को मिला था, तो घंटों घंटों तक Debate होती थी कि Bitcoin Crash हो गया, crypto market crash हो गई, एक्सचेंज दिवालिया हो गई, अब यहाँ पे सब कुछ खत्म हो गया, सब कुछ यहाँ पे बंद हो जाएगा, ठीक है। घंटों घंटों Debate होती थी जब Bitcoin Crash होता था, crypto market crash होती थी। तो आज वही bitcoin, एफटीएक्स इतनी बड़ी एक्सचेंज दिवालिया हो गई, लेकिन bitcoin को घंटा फर्क नहीं पड़ता, जरा सा भी फर्क नहीं पड़ता। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि पिछले एक महीने में 16,000 डॉलर से 24,000 डॉलर bitcoin की प्राइस आई है। This is the power of crypto market. दो महीने पीछे चलते हैं, crypto market में जब क्रैश आया, बहुत सारी Debate ऐसी होती थी कि crypto market अब खत्म हो जाएगा। जो 600-700 billion dollar market cap 700 billion dollar तक गई थी, लेकिन वो बोल रहे थे कहां तक जाएगी, 200 बिलियन डॉलर तक, 200 बिलियन डॉलर तक मार्केट कैप चली जाएगी। आज वही crypto का मार्केट कैप 1 ट्रिलियन डॉलर का हो चुका है। मैं अभी भी काफी बुलिश नहीं हूं, अभी भी हम बहुत नीचे रहेंगे नो डाउट, लेकिन आने वाला टाइम बताएगा क्या होगा। और टाइम आप देखो, टाइम किस तरह से बदलता है। जो बोल रहे थे crypto के बारे में, crypto bitcoin के बारे में कि crypto ये है, bitcoin वो है, आज वही stock market में तहलका मचा हुआ है। आज वही stock market के अंदर adani, हिंडनबर्ग, एफटीएक्स बन के निकले हैं। अब क्या यहाँ पे वो सब बोलेंगे कि stock market स्कैम है, stock market को बंद कर देना चाहिए? नहीं बोलेंगे ना, कोई नहीं बोलेगा, बिल्कुल भी नहीं बोलेगा। और आज जो bitcoin पिछले एक महीने से इतनी जंप लगा रहा है, इतनी हरियाली मार्केट में आई हुई है, इतने कॉइन्स इतना अच्छा प्रॉफिट दे रहे हैं, एक भी Debate नहीं हुई bitcoin के ऊपर, एक भी Debate नहीं हुई crypto के ऊपर कि crypto मार्केट ऊपर जा रहा है। क्यों?
जब मार्केट क्रैश हो रहा था तब तो घंटों घंटों तक बातें होती थी, लेकिन अब bitcoin crypto market ऊपर जा रहा है तो घंटों तक घंटों तक तो छोड़िए, एक मिनट भी बात नहीं होती है। तो आप टाइम देखो किस तरह बदलता है, किस तरह चेंज होता है। जो stock market के कहते हैं ना एक तरह से महाराजा बने हुए थे stock market को लेके, इतने पॉजिटिव थे कि भैया crypto क्या है stock market के आगे, आज वही crypto वही bitcoin बम्पर प्रॉफिट बना के दे रहा है और stock market की हालत पतली हुई पड़ी है। और आप टाइम देखो, आप adani जैसा केस, एफटीएक्स जैसा केस crypto stock market में भी हो गया, तो क्या आप stock market को बंद कर दिया जाएगा? है क्या अब यहाँ पे stock market स्कैम है? क्या stock market यहाँ पे अब पूरी तरह बंद कर देनी चाहिए? सबका पैसा डूब गया, काफी अच्छा खासा पैसा डूबा है, तो अब यहाँ पे कोई अपनी stock market को कुछ नहीं बोलेगा। सिंपल सा लॉजिक आप समझो। और जब Bitcoin Crash हो रहा था, और कहने का मतलब ये है कि किसी के बारे में बोल रहे हैं, crypto के बारे में बोल रहे हैं, तो मैं इतना ही कहूंगा, सोच समझ के बोलिए। टाइम का पता नहीं होता कब टाइम किसका कैसा आ जाए। bitcoin को डेड बोले बोल रहे थे चेतन भगत जी, खुद ट्वीट किया crypto is over, crypto is dead. वही bitcoin, घंटा कुछ फर्क नहीं पड़ता bitcoin को एफटीएक्स के दिवालिया होने से। bitcoin ने बहुत अच्छी रैली दिखाई है और तारीफ बनती है crypto मार्केट की, bitcoin की बिल्कुल बनती है। तारीफ तारीफ वाला काम किया है तो तारीफ की जाएगी, ठीक है। मैं बस इतना ही कहूंगा, हर मार्केट में अप डाउन होते हैं, हर मार्केट में ऐसी चीजें होती हैं, लेकिन किसी एक मार्केट को इतना बुर, बुरी तरह एक तरह से टारगेट पे लेना कि crypto ये है bitcoin वो है, बिना समझे या समझना चाहते नहीं है, ठीक है, वो अपन, उनकी चॉइस है, समझना चाहते हैं नहीं समझना चाहते। लेकिन आज खुद की stock market में जब तहलका मचा है तो आज सब चुप हैं। आज कोई क्यों नहीं बोलता कि stock market स्कैम है, stock market में सारे स्टॉक डूब गए। एक रिपोर्ट ने पूरी stock market में तहलका मचा दिया, एफटीएक्स जैसा काम stock market में हो गया, तो अब कोई कुछ क्यों नहीं बोलता, है ना। जब bitcoin की बारी आती है, crypto की बारी आती है, तो सीधा वर्ड निकलता है बैन कर देना चाहिए, ये हो जाना चाहिए, वो हो जाना चाहिए। आज एक मिनट भी Debate नहीं होती, वही bitcoin आज चौबीस हजार डॉलर पे पहुंच गया। तो टाइम देखो किस तरह से चेंज होता है, टाइम देखो, टाइम टाइम की बात है। दो महीने तीन महीने पहले लोग crypto को डेड बोल रहे थे, चेतन भगत जी डेड बोल रहे थे। कहाँ गए चेतन भगत जी? देख रहे हैं मार्केट को या नहीं देख रहे हैं? देख रहे हैं तो अच्छे से देखिए कहाँ चल रहा है bitcoin. मैं अभी भी बुलिश नहीं हूं, bitcoin नीचे आ सकता है, करेक्शन दिखा सकता है, ठीक है, लेकिन ओवरऑल अगर वेट करेंगे तो bitcoin अच्छे रिजल्ट भी दिखाएगा। और जो समझते हैं ना भैया crypto को फ्यूचर की करेंसी, वेब थ्री, मेटावर्स, ये सारी चीज़ें जो टेक्नोलॉजी को समझते हैं वो आगे जाएंगे और आगे जा रही है। bitcoin आज तक रुका क्यों नहीं? इतनी इतनी बार bitcoin को डेड बोला, crypto को डेड बोला गया, लेकिन bitcoin को बस आदत है सुनने की, एक बार वो सुनता है डेड, उसके बाद वो अपनी पावर दिखाता है। और पिछले एक महीने से नीचे आने का नाम तक नहीं लिया bitcoin ने। ठीक है, बहुत अच्छी रैली है, बहुत अच्छी तारीफ बनती है bitcoin की, crypto की, ठीक है, लेकिन आज कहीं भी Debate नहीं हो रही bitcoin के ऊपर, crypto के ऊपर। तो Time Time की बात है, कभी crypto में डाउन आता है तो Stock Market में अप आ जाता है, कभी Stock Market में डाउन आता है तो crypto में अप आ जाता है। तो किसी एक मार्केट के बारे में इतना बुरी तरह बोलना वो कहीं ना कहीं बहुत भारी पड़ गया Stock Market वालों को, और रिजल्ट आपके सामने है। जब खुद पे बीतती है ना तब पता चलता है कि हम दूसरे की, दूसरे को जो बोल रहे थे वो खुद पे जब बीत रही है ना तब पता चलता है। और हर स्टॉक इन्वेस्टर, हर Stock Market के जो महाराजा हैं, जो समझते हैं कि भाई हम Stock Market के किंग हैं, वो आज सारे उनकी हालत पतली कर रखी है Stock Market ने। तो अब कोई नहीं बोलेगा आप Stock Market को बैन कर देना चाहिए। क्या एक रिपोर्ट आ गई तो बैन कर दीजिए, बंद कर दीजिए Stock Market को, ऐसा होगा? नहीं होगा। तो crypto को क्यों बंद कर दिया जाए? एक एक्सचेंज दिवालिया होगी तो crypto बंद कर दी जाए, ऐसा नहीं होता है। तो बस बस इतना ही कहूँगा, Time Time की बात है, किसी के बारे में कुछ भी बोल रहे हैं तो Time देख लीजिएगा, आने वाला Time कैसा हो सकता है। और आज Time देखो, जहां crypto मार्केट दौड़ रही है वहां Stock Market Crash हो गई, ठप हो गई। ये है Time Time की बात। तो आगे से कभी भी कुछ भी बोल रहे हैं crypto को लेके, bitcoin को लेके, थोड़ा सा सोच समझ के बोलिएगा। कल को वही चीज़ जब आप पे बीतेगी तब आपको पता चलेगा कि क्या होता है बोलना किसी को, है ना। तो यही चीज़ें हैं बस। आज कोई Debate नहीं करेगा bitcoin के ऊपर, कोई घंटों घंटों तक क्या मिनट तक भी बात नहीं कर रहा, कोई नहीं करेगा, है ना। bitcoin अगर एक लाख डॉलर चले जाए तब भी नहीं करेगा, है ना। तो बस इतना ही कहेंगे, और आगे आप समझदार हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।